बरिजय चात्रो आज हम पादप व्रिध्धी एवं परिवर्धन का अध्यान करेंगे मुझे कौन बताएगा कि पादपों में व्रिध्धी क्या होती है? सर, कोशिकाओं के आकार तथा लंबाय में व्रिध्धी होना पादप व्रिध्धी को दर्शाता है बहुत अच्छा सुरेश सर, क्या हम पादपों की व्रिध्धी को माप सकते हैं? ये बहुत अच्छा प्रशन है राहुल पौधों की वृध्धी को भिन्नकार को जैसे पोशक तत्वों की उपलब्दता, जल की उपलब्दता, ऑक्सीजन इत्यादी द्वारा मापा जा सकता है मैं तुम्हें एक और बात बताना चाहता हूँ कि ओकिंसंस, जिब्बिरेलिन्स, साइटोकिनिन्स, एथिलिन तथा एपसिसिक एसिड यानी अमल पाँच पादव वृध्धी नियामक हैं इस अध्याएं में आप पादवों की वृध्धी एवं विकास का अध्ययन करेंगे उद्देश्य इस पाट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे पादवों में वृध्धी का वडन करना वृध्धी के चरणों की व्याख्या करना विध्धी दर को परिभाशित करना विध्धी की मातरात्मक तुल्ना को समझना विध्धी के लिए दशाओं का वड़न करना विभेदन, निर्विभेदन तथा पुनर विभेदन को परिभाशित करना परिवर्धन को परिभाशित करना पादप वृध्धी नियामक का वळन करना, दीपती कालिता की व्याख्या करना और वसंती करण की व्याख्या करना वृध्धी विभाजन तथा परिवर्धन द्वारा कोशिकाओं के आकार तथा संख्या में आपरिवर्थनिये यानि आनिवरत्य बढ़त को वृध्धी कहते हैं पात्पों में वृध्धी प्राया आपरिमित होती है पाधों में ससीमित वृध्धी करने की इक्षमता होती है जिसके कारण उनके शरीर में कुछ खास जगों पर विभज्धी योतक यानि मेरिस्टेम उथकों की उपस्तिती होती है विभजी योदकों यानि मेरिस्टेम की कोशिकाएं स्वयम विभग्त होने में सक्षम होती है विभजी योदक की क्रियात्मक्ता से जब नवीन कोशिकाएं पौधे के शरीर में चुड़ती हैं तो उसे वृध्धी का खुला स्वरूप कहा जाता है मोल शिखागर विभजीयों तक तथा प्रारो शिखागर विभजीयों तक पौधे के दीर्गी करण के लिए उत्तरदाई होते हैं दूई बीच पत्री पौधों में पाश्व विभचियोतक, समवहनी केम्बियम तथा कौर्क केम्बियम पौधों की दूई तियक वृध्धी के लिए उत्तरदाई होते हैं। वृध्धी माप योक्य है। पौधे की वृध्धी को भिन कारकों जैसे कोशिकाओं की संख्या, ताजी भार वृध्धी, शुश्क भार वृध्धी, कोशिका के आकार में वृध्धी आदि दौारा मापा जा सकता है। उधारण के लिए तरबूस की कोशिकाओं का आकार साड़े तीन लाक गुना तक बढ़ सकता है। प्रिष्टियक शित्रफल में बढ़ोतरी पत्तियों की वृध्धी को दर्शादी है। वृध्धी के चरण। वृध्धी की अवधी को तीन चरणों में विभक्त किया गया है। विभज्य योद्किये दीरगी करण तथा परिपक्वता। विभज्य योद्किये चरण। विभज्य योद्किये चरण में कोशिकाएं मोल शिखागर तथा प्रारोह शिखागर दूनों में लगातार विभाचित होती हैं। इन ख्षित्रों की कोशिकाएं जीव द्रव्य और व्यापक किंद्रक से भरपूर होती हैं। दीरगी करण चरण इस चरण का उद्देश कोशिकाओं का दीरगी करण है। परिपक्वता चरण इस चरण में कुशिकाएं अपने पून आकार, रूप तथा सन्रचना को पानी के लिए परिपक्व हो जाती हैं वृध्धी की दर समय की प्रती इकाई के दोरान बड़ी हुई वृध्धी को वृध्धी दर कहा जाता है पौधे दो प्रकार की वृध्धी दर्शाते हैं अंक गणितिये वृध्धी तथा जयामितिये वृध्धी केवल एक संतती कोशिका लगातार विभाजित होती रहती है जबकि दूसरी परिपक्व होती रहती है उधारण के लिए निश्चित दर पर दीरगी कृत होते मूल गणितिये रूप में L T बराबर L 0 प्लस R T जहां L T बराबर टाइम T के समय लंबाई L 0 बराबर टाइम 0 के समय लंबाई R बराबर वृध्धी दर अंग की लंबाई समय के विरुध अभिलिखित की गई है जिसके फलसरूप एक रेखिये वक्र पाया गया है जयमितिये वृध्धी प्रारंविक वृध्धी धीमी होती है जिसके बाद वृध्धी तेजी से बढ़ने लगती है तथा इसके बाद के चरण में व्रिध्धी फिर से धीमी हो जाती है। सभी कुशिकाएं उतक तथा अंग इस तरह की व्रिध्धी को दर्शाते हैं। गनतिय रूप से W1 बराबर W0ERT, W1 बराबर अंतिम आकार, W0 बराबर प्रारंभिक आकार, R बराबर व्रिध्धी तर, T बराबर समय में व्रिध्धी, E बराबर स्वभाविक लगुगाणिक का आधार, व्रिध्धी की मातरात मक्तुल्ना, व्रिध्धी की मातरात मक्तुल्ना के दो तरीके हैं। परम यानि निर्पेक्षिक व्रिध्धी दर तथा साबेक्षिक व्रिध्धी दर। मापन और प्रती यूनिट टाइम की कुल वृध्धी की तुलना परम वृध्धी दर कहलाती है परम वृध्धी को A1 तथा B1 पत्तियों के निर्मान के लिए A तथा B पत्तियों को शेत्रों में दर्शाया गया है दी गई प्रणाली की प्रती यूनिट समय पर वृध्धी सापेक्षिक वृध्धीदर कहला दी है दिये गई चित्र में दोनों पत्तियों में 20 cm वर्ग की वृध्धी हुई है लेकिन पत्ति A में अपेक्षक रित अधिक वृध्धी हुई है वृध्धी के लिए दशाएं वृध्धी के लिए निम्न दशाएं आवशक है पोशक तत्व जीव द्रव के संशलेशन के लिए परियाप्त पोशक तत्वों की आपूर्थी आवशक है ये उर्जा के स्रोत की तरह कारे करता है जल व्रिद्धी के लिए जल की समुचित आपूर्ती आवशक है। ये कोशिका की स्फीदी को बनाए रखता है, जो की व्रिद्धी को बढ़ाता है। ये एंजाइमी अभिक्रियाउं को माध्यम भी प्रदान करता है। आक्सीजन ये श्वसन तथा उड़ जा के निशकासन के लिए अनिवाड है। ताप व्रिद्धी के लिए सरवधिक वांचनिये ताप इस्टतम ताप कहलाता है, जो की 28 डिगरी सेलसियस से 30 डिगरी सेलसियस तक होता है। 45 डिग्री सेल्सियस से अधिक ताप जीव द्रव्य को क्षती पहुँचाता है तथा वृध्धी को रोग देता है। विभेदन, निर विभेदन तथा पुनर विभेदन विभेदन, विभेदन वो प्रक्रिया है जिसमें विभजी योतक कोशिकाएं विशेश कारे को करने के लिए संडचना तथा आकार में परिवर्तन कर लेती हैं। उधारण के लिए अधित्वक यानी प्रोटोडर्म कोशिकाओं के DNA संशलेशन के पशचात कोशिका का विस्तरण होता है तथा इससे आपरीपक्वत तौचा यानी ट्राइकोम बनता है। इसके पश्चात केंद्र की ये अभिगमन होता है, तथा शाखन पाया जाता है, तथा फिर ये परिपक्वता अवस्था तक पहुँचता है। निर्विभेदन निर्विभेदन वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा पहले से विभेदित कोशिकाएं विभाजन की ख्षमता को पुना प्राप्त कर लेती हैं, तथा विभज्य योद की ये बन जाती हैं। पुनर्विभेदन वो प्रक्रिया है जिसमें निर्विभेदित कोशिकाओं को निर्माण विभज्य योद की ये कोशिकाओं से होता है। ये विभज्य योद की ये कोशिकाएं किसी विशिष्ट कारे को करने के लिए संदचना तथा आकार में परिवर्थन कर लेती हैं। परिवर्धन के अंतरगत एक जीव के जीवन चक्र में आने वाले वे सारे बदलाव शामिल हैं, जो बिजांकुरण एवं परिपक्वता के बीच संगठन की निम्न दशा से उच्छ दशा में आते हैं। प्लास्टिसिटी कहते हैं। यदि भिन आकार वाली पत्तियां एक पौधे के सामान अथवा भिन प्रारोह पर उपस्तित होती हैं, तो ये अवस्था विशम पर्णता कहलाती है। जो की व्रिध्धी तथा विभेदन को नियमित करते हैं। ये पतार्थ व्रिध्धी नियामक कहलाते हैं। एक व्रिध्धी नियामक को इस प्रकार से परिभाशित किया जा सकता है कि ये एक कारबनिक पदार्थ है, जो की पौधे में प्राकृतिक रूप से नियमित होता है। तथा पौधे की व्रिध्धी तथा अन्यकारियों को प्रभावित करता है। ये एक निश्चित स्थान पर कम मातरा में निरमित होकर अन्यस्थानों के कारियों को नियमित करता है। ये हैं औकिसंस, जिब्बिरेलिंस, साइटू किनिंस, एथिलेन तथा एपसिसिक एसिट यानि अमल, पादप वृध्धी नियामकों की खोज. पिछले साथ वठ्षों में वृध्धी नियामक पौधों से बड़ी संख्या में प्रत्ख किये गए हैं. चाज डार्विन ने जब देखा कि कनारी घास का प्रांकुर्चोल यानि कोलियो पताईल एक पाश्वी प्रदीपन के प्रती अनुक्रिया करता है और प्रकाश के उद्गम की तरफ प्रिधी करता है. प्रयोग्यों की एक लंबी श्रंकला के पश्चाद ये निश्कर्ष निकाला गया कि प्रांकुर्चोल की नोक संचारणिया प्रवाह की जगा है जो संपून प्रांकुर्चोल के मुणने के कारण है. आक्सिन की खोज एफ डवल्यू वेंट के द्वारा प्रांकुर्चोल के सिरे से की गई है. बेगेन सीटलिंग धान के पौधे यानि नवोदभित की बीमारी है जो रोग जनक कवक जिबरेला फूजी कोराई के द्वारा होदी है. इक कुरु सोवा ने रोग रहिद्धान की पौधे में रोग लक्षन को बदाया जब उन्हें कवक के जिवाडों हीन निसियंदों के साथ उपचारित किया. सक्रिय तत्व की पहचान बाद में जिब्बेरेलिक अम्ल के रूप में हुई पादव रिधी नियामकों की खोज. एफ सकूग तथा उनके सहकर्मियों ने देखा कि तंबाकों के तने के अंतरपर्व खंड से अवी भेदित कोशिगाओं का समू तभी प्रचुरित हुआ जब ओकिंसन्स के अलावा मीडियम में वाहिका उतकों के सत्व या येस्ट सत्व रूप में दिया गया. सकूग और मिलर ने साइटो काइनेसिस को बढ़ावा देने वाले इस दत्व को पहचाना और काइनेटि नाम दिया. तीन अलग-अलग वैक्यानिकों ने सौतंत्र रूप से तीन तरह के निरोधक का शुद्धी करण एवं उसका रासाइनिक स्वरू प्रस्तुत किया. वे निरोधक, बी, बिलगन, सेकिंड एवं डोर्मेन हैं. बाद में ये तीनो रासाइनिक रूप से समान पाए गए. इसका नामकरण एपसिसिक अमल के रूप में किया गया. ये सुनिषित किया गया कि पके हुए संतरों से निकला हुआ एक वाशपशील तत्व पास में रखे बिना पके हुए केलों को शिग्रिता में पकाता है. बाद में ये वाशपशील तत्व एथिलीन के नाम से जाना गया. पादव्रिधी नियामकों का काई किये शरीर क्रियात्मक प्रभाव ओकिनसंस इंडोल इसेटिक अमल मुक्य प्राकृतिक ओकिनसंस है इंडोल ब्यूटेरिक अमल भी पौधों से प्रथक किया गया है कृत्रिम ओकिनसंस के उठारण है नेफ्थेलिन एसिटिक अम्बल तथा दोचार डाइक्लोरो फिनोक्सी एसिटिक अम्बल ये सभी ओकिंसंस क्रिशी क्षेत्र के लिए अत्यधिक उप्योगी हैं ओक्सिंसंस का पौधों पर कहिकिये शरीर क्रियात्मक प्रभाव कक्षस्थ कलियों त्वारा अग्रस्थ कलिकाओं का अवरोधन शिखागर प्रधानिता कहलाता है तथा ये ओक्सिंसंस के परिवाहन के कारण होता है ओक्सिंसंस कैंबियम तथा प्राथमिक विभजियोत को में कोशिका विभाजन को उत्तिपित करता है कोशिका के दीरगी करण में आकिसंस एक महदपून भूमी का निभाता है प्रारोह सिरे तथा मूल सिरे पर आकिसंस विभिन प्रकार से क्रिया करता है ये निम्न संद्रता पर मूनों के निर्मान को बढ़ाता है औक्सिसंस विलगन परतकार निर्मान करके पत्तियों को गिरने से बजाता है औक्सिसंस बीच रहित फलों के निर्मान को प्रफावित करता है ये अनिशेक फलन भी कहलाता है जिब्बेरे लिंस जिब्बेरेलिन्स पादवृध्धी निय अमकों की शृणी में आता है। जिब्बेरेलिन्स का पौधों पर काई किये शरीर क्रियात्मत प्रभाव। जिब्बेरेलिन्स तने के दिरगी करण तथा पत्ती के फैलाव को बढ़ावा देता ہے लेकिन ये मूलों चानी चड़ों पर कोई प्रभाव नहीं डालता जिब्बरेलिंस सलाद अनाचो आदी में बीज अंकुरन को प्रोजाहित करता है जिब्बरेलिंस के साथ उपचार करने पर मटर, फली, टमाटर, काली मिर्च, खीरा, सलाद तथा पत्ता गोभी इन सभी पौधों में पत्तियां चौड़ी तथा लंबी हो जाती है जिब्बरेलिंस कलियों तथा प्रकंद की प्रसुप्ति को रोग देता है लेकिन मूल प्रकंद में जिब्बरेलिंक अमल का प्रयोग मूल प्रकंद के विकास को अवरुध करता है जिब्रेलिन्स टमाटर से पित्यादी में अनिशेक फलन को उद्पन करता है साइटो किनिन्स साइटो किनिन्स का पौधों पर काई किये शरीर क्रियात्मक प्रभाव ओकिसंस की उपस्तिती में साइटो किनिस कोशिका विभाजन को उद्दीपित करता है यहां तक की अविभजीयोत की ये उतको में भी। ब्रिदूतक यानि पेरन काइमा उतक समवर्धन में जब ऑगिसंस तथा साइटो किनेंज उपस्तित होते हैं तो समसूत्रिये विभाजन तीवर हो जाता है। ये अनिक बीजों की प्रसुप्ति को तोड़ता है तथा उनके अंकुरन को बढ़ावा देता है। ये पाश्व कलियों की वृध्धी को भी बढ़ावा देता है। साइटो किनेंस प्रोटीन संशलेशन को नियंतरित करके पादप अंगों में जीडन की प्रक्रिया को कम करता है। ये पादप कोशिकाओं में लवड के संचैन में भी साहयक है। एथिलीन एथिलीन का पौधों पर काई की ये शरीर क्रियात्मक प्रभाव। ये तनों तथा मूलों के दीरखी करण को संदमित करके उनकी व्रिद्धी को परिवर्टित कर देता है। ये पाश्वकलियों की व्रिद्धी को संदमित करता है तथा शिखागर प्रधानिता को उत्पन्ने करता है। ये अपच्छेदन यानि विगलन परत के निर्वान द्वारा पत्तियों, फूलों तथा फलों के अपच्छेदन को बढ़ाता है। ये अधिकांश पौधों में पुषपन को धीमा कर देता है, लेकिन अननास, आम तथा अन्ने कई पौधों में पुषपन को बढ़ा देता है। ये खीरे के पौधे में मादा पुश्पों तथा फ़लों की संख्या को बढ़ाता है। एपसिसिक अमल का पौधों पर काई किये शरीर क्रियात्मक प्रभाव। ये तनाव हार्मून की भांती कारे करता है तथा स्टोमेटा यानी रंद्र के बंध होने को उद्धिपित करता है। ये प्रारोह व्रिध्धी को रोकता है लेकिन मूलों को अधिक प्रभावित नहीं करता है। ये संचेइत प्रोटीन के संशिलेशन के लिए भीजों को प्रेरित करता है। ये विभिन प्रगार के तनावों के लिए पौधों की सहनशीरता को बढ़ाता है। ये जिब बेरेलिन्स के विरोधक के रूप में कारी करता है। दीप्ती कालिता कुछ पौधों में पुष्पन सिर्फ प्रकाश और अंधिकार की अवधी पर ही निर्भर नहीं करता बल्कि उसकी सापिक्षिक अवधी पर निर्भर करता है इस घटना को दीप्ती कालिता कहते हैं अवरित्वीजी पौधों के पुष्पन की प्रतक्रिया को तीन शृड़ियों में बाटा गया है अलप प्रदीप्त काली पौधे ये पौधे पुष्पन तप्रारंब करते हैं जब दिन में यानि प्रकाश की अवधी एक निश्चित क्रांतिक अवधी की तुल्ला में कम यानि छोटी होती है। यदि इन पौधों का एक निश्चित क्रांतिक अवधी की तुल्ला में अधिक अवधी पर छोड़ दिया जाए, तो ये काईक बने रहेंगे। अल्प प्रदीप्त काली पौधों के उधारण कास्मोस डहलिया आदी हैं। दीर्ग प्रदीप्त काली पौधे जब दिन में प्रकाश की अवधी एक निश्चित क्रांतिक अवधी की तुल्ला में अधिक होती हैं, तब ये पौधे पुषपन को रोग देते हैं। दीर्ग प्रदीप्त काली पौधों के उधारण जौव गन्ना आदी हैं। तठस्त प्रदीप्त काली पौधा इन पौधों में प्रकाश की अवधी एवं पुषपन प्रेरित करने में कोई संबंध नहीं होता है। तठस्त प्रदीप्त काली पौधों के उधारण सूरज मुखी टमाटर आदी हैं। वसंती करण वसंती करण वह प्रक्रिया है जिसमें पौधों में पुषपन को बढ़ाने के लिए उन्हें कम तापक्रम पर रखा जाता है। कई सम्शी तोषण पौधों में पुषपन की प्रक्रिया को प्रारम करने या उसे बढ़ाने के लिए वसंती करण की अविशक्ता होती है। कई पौधों की स्पिशीज यानी जातियां जैसे अरे बिडॉप्सिस, थेलियाना के इको टाइप्स तथा शरद अनाजों जैसे के गेहों को शरद रितू में ही बोना चाहिए। अनेक दूई वार्षिक स्पिशीज में वसंती करण पाया जाता है जो की ताप में भिन्न हो सकता है। क्या आप जानते हैं? पाश मूल परिरंब से विक्सित होती है। एलियरोन कोशिकाओं में अलफा एमाइलेज एंजाइन के लिए MRNA संशिलेशन को GA3 रोकता है। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संशेप में दोहराएं। व्रिद्धी को एक अवियव या अंग या इसके किसी भाग या यहां तक की एक कोशिका के आधार में अनिवर्थ इस्थाई बढ़त के रूप में परिभाशित किया जा सकता है। व्रिद्धी के तीन चरण विभजी योत किये दीर की करण तथा परिपक्वता है। समय की प्रती इकाई के दोरान बड़ी हुई व्रिद्धी को विर्धी दर कहा जाता है। पोशक तत्व, जल, आक्सीजन, ताप, व्रिद्धी के लिए आवशक दशाए हैं। विभेदन वो प्रक्रिया है जिसमें विभजी योतक कोशिकाएं विशेश कारे को करने के लिए संदचना तथा आकार में परिवर्थन कर लेती हैं। निर्विभेदन वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा पहले से विभेदित कोशिकाएं विभाजन की एक्षमता को पुना प्राप्त कर लेती हैं तथा विभजी योतकिये बन जाती हैं। पुनर विभेदन वो प्रक्रिया है जिसमें निर्विभेदित कोशिकाओं को निर्मान विभजी योतकिये कोशिकाओं से होता है। औकिसंस, जिबेरेलिंस, साइटोकुनिंस, एतिलीन तथा एपसिसिकामल पृध्धी नियामक हैं। कुछ पौधों में पुश्पन सिर्फ प्रकाश और अंदकार की अवधी पर ही निर्भर नहीं करता बलकि उसकी सापेक्षित अवधी पर निर्भर करता है। इस घटना को डीपती कालिता कहते हैं। वसंती करण वप्रक्रिया है जिसमें पौधों में पुश्पन को पढ़ाने के लिए उन्हें कम ताप करम पर रखा जाता है। झाल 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 झाल